नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोगों का स्वागत है। अब जबकि दिल्ली में आम आदमी पार्टी एमसीडी में आ चुकी है और गुजरात में बीजेपी थम्पिंग मेजॉरिटी से जीत चुकी है, हिमाचल में कांग्रेस ने अपनी सरकार बना ली, तो ये जो चुनाव थे ये बेसिकली एक मिला-जुला प्रभाव था। लेकिन इस चुनाव में बहुत सी बातें निकल के आई और वो उसको यदि हम ध्यान से देखें तो मोदी जी ने अपना जो जलवा था वो गुजरात में दिखाया, बाकी जगह वो उतना नहीं दिखा पाए। और एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि मैं जब बीजेपी के नेताओं की कुंडली देख रहा था तो मुझे एक चीज़ तो बहुत समझ में आई कि बीजेपी के अंदर नितिन गडकरी, अमित शाह और योगी, ये तीन लोग ऐसे रहेंगे जो 2024 के लोकसभा चुनाव में बड़ा मेजर रोल प्ले करेंगे। मतलब मोदी जी की टीम में ये तीन लोग बड़े इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। और यदि हम गडकरी का ध्यान से देखें तो गडकरी अपने काम को लेके मोदी जी को सपोर्ट करेंगे अगले चुनाव में, और वैसा ही अमित शाह करेगा। योगी यूपी में अच्छा कर रहे हैं क्योंकि यूपी में मैक्सिमम सीट जो हैं वो योगी जी जितवाएंगे या हरवाते हैं वो तो वक्त बताएगा, लेकिन ये है कि यूपी में काफ़ी जो कंट्रोल रहेगा वो योगी जी का रहेगा। मेरे दर्शकों ने ये जानना चाहा है कि 2024 में आचार्य जी आप अक्सर बोलते हैं कि कई लोग दौड़ में रहेंगे, तो इसमें से ऐसे कौन से लोग हैं जो बीजेपी के लिए खतरा बन सकते हैं, जो वोट काट सकते हैं? क्योंकि आप देखिए गुजरात में आम आदमी पार्टी ने भले ही सीट बहुत कम जीती या ना के बराबर, लेकिन आप ये मान के चलिए कि 12% वोट जो होते हैं वो बहुत होते हैं। ख़ासतौर से एक रास्ता दिख रहा है आगे चल के कि लोकसभा चुनाव में, और लोकसभा चुनाव के पहले तीन स्टेट के चुनाव हैं 2023 अक्टूबर नवंबर में, और वहाँ से लोकसभा का बिल्कुल फाइनल हो जाएगा। तो मैं तो ये मानता हूँ कि 2024 का लोकसभा जो है उसकी बैटिंग जो है वो 2023 जुलाई अगस्त से शुरू हो जाएगी। मतलब बहुत कम समय बचा राजनीतिक पार्टियों के लिए। लोग जानना चाहते हैं कि आगे चल के मोदी जी के टक्कर में कौन-कौन से लोग रहेंगे। तो मैं यदि सभी डेटा को देखूं, जितना मेरे पास डेटा अवेलेबल है, उसके हिसाब से मेरा ये मानना है कि मोदी जी को जो टक्कर देने के लिए आगे बढ़ेंगे वो केजरीवाल बढ़ेंगे। हालांकि केजरीवाल जी की टीम में देखा जाए तो इतनी सशक्त टीम नहीं है, और सशक्त टीम नहीं है तो कहीं ना कहीं जाके वो उतना आ, सीट में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा। और देखिए astrology में मेरा एक मानना रहा है कि वोट परसेंटेज पे मैं बिलीव नहीं करता हूँ, मैं बिलीव करता हूँ सीट कितनी आ रही है, वो मेरे लिए बहुत मायने रखता है कि क्योंकि वो परसेंटेज ऑफ वोट जो होता है ये सब जो है वो बात की बातें होती हैं, देखा ये जाता है कि सीट किस पार्टी को कितनी मिली। तो मेरे दर्शक जानना चाहते हैं कि आप मोदी जी और Kejriwal के बीच में क्या प्लेनेटरी पोजीशन रहेगी 2024 के इलेक्शन में, वो जानना चाहते हैं। देखिए, मैंने कई बार बताया है कि यदि हम मोदी जी की कुंडली को देखें तो मोदी जी की कुंडली में मंगल की महादशा है और मंगल की महादशा 2027 तक है। लग्न की महादशा है और लग्न का लॉर्ड जो है मंगल है और वही मंगल जो है छठे घर का स्वामी है और लग्न में ही मंगल बैठा हुआ है चंद्रमा के साथ में। तो ये एक बहुत प्रबल राजयोग होता है। सिर्फ बीमारी का हमको ध्यान रखना है कि इलनेस जो होगी वो कहीं ना कहीं इनको परेशान करेगी। दशा बहुत अच्छी है और यदि हम मंगल को देखें तो मंगल नवांश में, नवे घर में नीच का बैठा हुआ है। ये थोड़ा सा एक उसके पावर को थोड़ा कम करता है, लेकिन लग्न कुंडली इतनी पावरफुल है कि 2023 के जो तीन राज्यों के चुनाव होंगे मेन और 2024 का लोकसभा चुनाव जो होगा वो काफ़ी हद तक मोदी जी को थोड़ा सा सशक्त करेगा। लेकिन सीट के मामले में यदि बात करिए तो गुजरात में जो अभी चुनाव हुए हैं वैसे लोकसभा में कोई मिराकल नहीं होने वाला, तो सरकार तो बीजेपी की 2024 में बन जाएगी, कोई दो राय नहीं है। लेकिन 2024 के लोकसभा के पहले मैं इतना बताना चाहता हूं कि अगले तीन साल में Arvind Kejriwal जो हैं वो अपने आप को एक राष्ट्रीय स्तर पे एक सशक्त नेता के रूप में स्थापित करने में सफल होंगे। यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि इनकी टीम में भी देखा जाए तो लोग लोगों की कमी है, अच्छे लोगों की कमी है। और अभी तक जो एमसीडी को जो रिजल्ट आया, देखिए एमसीडी के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये बहुत बड़ी जीत मैं इसको नहीं मानता हूँ, क्योंकि जितनी एक्सपेक्ट की जा रही थी उतनी नहीं हो पाई और परसेंटेज ऑफ वोट को भी देखा जाए तो बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं हुआ। अब वक्त की बात है कि 2024 के लोकसभा के पहले क्या हमारी दिल्ली जो है, दिल्ली के जो गंदगी के पहाड़ हैं, ये, ये आम आदमी पार्टी साफ कर पाएगी, क्योंकि वो मुद्दा 2024 में आएगा जो मुद्दा अभी एमसीडी में बना था। ये बहुत मज़ेदार वाला रोचक स्थिति होगी, खासतौर से आम आदमी पार्टी के लिए, कि वो कितनी दिल्ली को क्लीन कर सकते हैं। अब मैं यदि Arvind Kejriwal के बारे में बात करूं तो Arvind Kejriwal के बारे में मैं बता ही चुका हूं कि उनकी कुंडली में 2024 से शनि की महादशा शुरू होगी, मार्च 2024 से, और अभी ये गुरु की महादशा में राहु के अंतर में चल रहे हैं। और मैंने आपको अक्सर बताया है कि राहु एक छलिया ग्रह होता है और बैठा हुआ है आठवें घर में। तो आठवां घर जो होता है, ये जो अभी एमसीडी में जो मुद्दे बने सफाई को लेके, पहाड़ को लेके, ये दरअसल राहु का ही एक रिजल्ट है। और जब 2024 में लोकसभा में पहुंचेंगे तो राहु जा चुका होगा, शनि की महादशा शुरू हो चुकी होगी और ट्रांजिट में जो शनि होगा वो स्ट्रांग रहेगा, बिल्कुल वैसे ही स्ट्रांग रहेगा जैसे अमित शाह जी की कुंडली में, आपके गडकरी जी की कुंडली में शनि ट्रांजिट में एक अच्छा रोल प्ले करेगा, सेम Arvind Kejriwal जी की कुंडली में मेजर रोल प्ले करेगा। यहाँ पे एक प्लस पॉइंट ये है कि शनि जनता से जोड़ता है और शनि यहाँ पे वक्री होके इसमें गुरु का प्रभाव है और गुरु इनकी कुंडली में पंचमेश और लग्न में बैठा हुआ। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 2024 के बाद Arvind Kejriwal के लिए 2029 का जो सफ़र होगा वो बड़ा रोचक होगा और 2029 में जाके ये अपना कुछ कमाल दिखा पाएंगे। मेन चीज़ इनके साथ भी रहेगी आगे चल के इनका स्वास्थ्य, यदि इन्होंने अपने स्वास्थ्य पे अच्छा ध्यान रखा तो अच्छी इनिंग खेलेंगे और नहीं तो आप ये मान के चलिए कि इनको भी आगे चल के स्वास्थ्य संबंधित बड़ी सीरियस प्रॉब्लम होंगी। और ये स्वास्थ्य की प्रॉब्लम जो इनकी शुरू होगी ये 2023 एंड से शुरू हो जाएगी। तो स्वास्थ्य यदि इनका ठीक रहा तो आप ये मान के चलिए कि शनि की महादशा में एक लंबी इनिंग खेलेंगे और यदि स्वास्थ्य गड़बड़ हुआ तो मैं समझता हूँ कि फिर कहीं ना कहीं जाके प्रॉब्लम होगी। और यदि मैं नितिन गडकरी जी की कुंडली देखूं, इनकी कुंडली में भी शनि की महादशा 2025 से इम्पैक्ट डालेगी। तो मतलब ये हुआ कि जैसे मैंने गडकरी की जी की कुंडली की एनालिसिस की थी तो मैंने कहा था इस कुंडली में काफ़ी दम है, हालांकि उम्र जो है 65, हालांकि राजनीति में पैंसठ साल की उम्र कोई मायने नहीं रखती।
इस चीज़, इस विषय को बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे यदि मैं Arvind Kejriwal और मोदी जी की कुंडली को देखूं तो मेरा ये मानना रहा है कि 24 में मोदी के टक्कर में Kejriwal उतना प्रभाव नहीं डाल पाएंगे, लेकिन आगे के रास्ते उनके बड़े स्ट्रांग होंगे। और यहाँ पे मैं बीजेपी वालों को एक सलाह देना चाहूँगा कि Arvind Kejriwal को आसानी से ना लें, आगे चल के 24 में ये एक बड़ी टक्कर दे सकते हैं। और ये बड़ी अच्छी बात है कि उस समय कांग्रेस की कुंडली में भी वही स्थिति रहेगी, तो ये दोनों की लड़ाई में बीजेपी को फ़ायदा होगा। लेकिन यदि मैं Arvind Kejriwal और मोदी जी को देखूं तो आगे चल के Kejriwal की कुंडली स्ट्रांग होने जा रही है, लेकिन 2024 में वो प्रधानमंत्री नहीं बन रहे हैं, प्रधानमंत्री तो मोदी ही बनेंगे। नमस्कार।